आधर अधाव, अमीन अंदना भार, मैं हूं माना सावर स्वागत है आपका एक बाद फिर से सफर नामा में तो दोस्तों जैसे कि आप लोग प्यार देते हैं हमारी फनीचर की वीडियो पे तो आप देख सकते हैं एक बाद मैं फिर से आप लोग को फनीचर की वेराइटीज लेकर के आया हूँ यहाँ पर बेसिकली आप लोग को हर चीज मिलने वाली है देख सकते हैं आप लोग सोफे की चेर्स की काफी आप लोग को डिजाइन मिलने वाली है और एक से एक जवरदस्ट क्वालिटी के प्रीमियम टाइप के आप लोगो सोफेस की पूरी रिंज मिल जाएगी तो आज मैं आप लोगों को मैनिफेक्चरर के पास लेकर के आया हूँ जो बेसिकली फनीचर्स होगारा में डील करते हैं सब कुछ यहाँ पर मिल जाता है आज की वीडियो में हम आप लोगों को सोफे की रिंज दिखाने वाले हैं सोफे की हाई बैग जो चेर्स होती हैं इन सब की तो यह सब दिखाने के लिए मैं आया हूँ श्री मूर्ती फनीचर्स पे और सर की लोकेशन पढ़ेगी चानक के प्लेस में जनकपुरी के बैक साइडर पढ़ता है यह तो चलिए मिलते हैं यहां के उनर से और सारे प्रोट की जनकरिया सारे डीटेल साब लोगों को प्रोवाइड करता हूँ मैं तो दोस्तों मैं आचको ओँ शोरूम के अंदर और यहां भी मिलते हैं को अनर से हलो यह कैसे हैं हलो कैसे हैं आप सब बहुत बढ़िया सर क्या शुना में आपका मेरा नाम पवन शर्मा है अपने शोरूम के बारे हम बताए कि इनके प्रोट्स अगर में आप डील करते हैं ह क्या होता है हाई एंड लग्जरी सोफा जी विद कॉस्ट एफेक्टिव रेंज इसके साथ में हम आपको डबल बैट डानिंग टेबल और हर होम डेकॉर के रिलेटिट फरनीचर में डील करते हैं तो यह सारी आपके खुद की मैनुफेक्ट्चरिंग होते हैं हमारी जी जी किरति नगर में मारी वर्क्शॉप है यह वेर हाउस हमने ओपन करा है अभी फ़रे पहले ही पूरे डेली इंसियार से आप कंपेर करिएगा मेरे डिजाइन भी और मेरे प्राइस भी यह सोफा देखें यह फाइव सीटर 3 प्लस 1 प्लस 1 है यह मार्केट रेड आपको 50-60 के अब यहीं आपको 30,000 में दूगा अच्छा चलो तो सेवें सीटर बैसिकली यह सोफा होने वाला है देख सकते हैं और काफी अच्छे कलर कॉमिनेशन के साथ काफी प्यारी सी डिजाइन बेसिकली बना रखी है इस वाले डिटेलिंग चेक करिए एक एक लाइन डॉट जो च आइन आप देखिए प्लस में चीज है एक कमफटेबिलिटी सोफे की बिल्कुल एक फुल कमफटेबिलिटी आपको सोफे की मिलती है जी जी मैट्रेस हमने जो इसके इंदा यूज किया गया है इसके साथ में आपको यह कुशन्स भी प्रोवाइड करेंगे अच्छा फैब लेते हैं रूम के अंदर और सिटिंग पूरी आपको मिलती है मिलने वाली है तो अगर मैं बैक से भी बात करूं तो बैक से भी आप लोगों को कुशन का ऑप्शन इसे मिलने वाला यह सर एक चीज़ और आप इसमें चेक करवाई है हमारे कस्टमर्स को यह हमने चेंड दिय करते हैं ठीक है सर और अगर मैं कॉस्ट की बात करो सर तो यह क्या कॉस्ट होने वाला बैसे क्ली प्लस टू प्लस टू जी हमारा पूरा सोफा 42,000 रूपीस का आए सर्फ अचा बैलीज़ दर का पड़े गई है ठीक है अगर मैं वारंटी की बात करो हूं तो बैसिकली इनमे फाइव यर्स की है उसके अंदर आपको कोई भी टेंशन लेने की दिए एक आपको मैं क्लारिफिकेशन देना जाता हूं यह तो हम आपको यह चीज़ अशुर कर सकते हैं कि जो चीज़ हम बोल रहे हैं कि 40 देंस्टी मेट्रस लगा है फैदर फॉर्म का स्लीपल का तो वह अब लोगों को पूरा फॉर्मिंग मिलने वाला है तो आप देख सकते हैं पूरा क्वालिटी वर्क आप लोगों को फॉनीचर्स में सोफे में हर चीज में यह पर मिलेगा बिल्कुल एक और ऑप्शन दोस्तों आप लोग यह देख सकते हैं यह कौन सा होगा सर इसमें सर इ क्या सकते हैं DLF टाइप के सोसाइटियों में आपको विजिबल मिलता है बिल्कुल काफी आजकल फेमस चलता है बैसिकली डिजाइन चेस्टर फील सोफा होता है इसकी डिटेलिंग के अंदर हम आपको बताएंगे कि पूरा SS का रोस गोल्ड कलर के अंदर लेग लग लगा वह आप देख सकते हैं फैबरिक और फोर्मिंग की डिजाइन और फोर्मिंग की जो कॉलिटी होती है उस पर ही डिपेंड करता है यह देख लीजिए आप लोग यह रहेगी कुछ डिजाइन इसकी तो यह भी आप लोग का 3 प्लस 2 प्लस 2 7 सीटर होने वाला है यह रहेगा इसा कुछ सोफे का पूरा यह देख सते हैं आप लो काफी अच्छी कॉलिटी है और यह सवेड फैब्रिक लगा रखा है इसमें जी बिल्कुल सर स्वेड फैब्रिक बिल्कुल काफी अच्छी डिजाइन बेसिकली बना रखी है और यह क्या प्राइस का होने माला सर अगर यह पूरा सोफा हमारा है सेवेंटी थाउजन रुपीज का प्री ब्लस टू प्लस टू सर तो के सेवेंटी थाउजन का इसकी कमफेटेबिलिटी बहुत बढ़ी आया है सर डिजाइन एंड डिटेलिंग आप चेक करी है कोई भी आप जो बीच की है जो डॉट्स आपकी बात है जैसे यह सेंटर में इसका यहां पर होल है तो इसके वी सेंटर में होल आप लोगों को यहीं पर मिलने वाला है तो इस चीज़ से काफी फरक पड़ता है हमारी सर स्पेसिफिक टीम है जी वर्कमेंशिप के अंदर हम कोई भी कॉंप्रमाइज नहीं करते हमारी इसकी लेग्स पूरी एकस्स में है उपर इसमें मार्बल रखा है कंपोजिट इंपॉर्टेट मार्बल ऐसा अच्छा ठीक है क्या साइज होने वाला सारी सवातीन सवातीन की सेंटर टेबल सवातीन की ते रखी है यह देख सबते हैं दोस्तों क्वालिटी वर्क पूरा पड़ेगी तो अगर आप यह रेना चाहते हैं यह एक आप्शन आप लोगो सेंटर टेबल का यह मिल जाएगा यह देख सकते हैं यह एक वराइटी होने वाली है सर यह डिजाइन हमारा 3x3 के अंदर है इसमें एक आपको ड्रॉड दी गई है अच्छा जी पीक है उपर इस लोटस डिजाइन सर इसकी डिजाइनिंग देखिए कपिंग हो जाती है आपकी यह देखिए प्रॉप पर एकदम लग्जरी फील मिलती है अपने को बैठते हैं मैं से लगते हैं फाइशार होटेल में बैठे हैं बिलकुल ठीक बात है और इसका प्राइस से मात्र मात्र 25,000 यही डिजाइन आपको प्राइस जो मिलेगा वह मिलेगा 50,000 45,000 इससे डाउन आपको नहीं मिलेगी बिल्कुल और एक चीज़ दिखाऊंगा सर इसकी लेक्स देखिए इसमें SS की कपिंग लगा रखी हैं में पर गोल्ड कलर में आपको तो यह आपका बुडन लेक के साथ इसकी फ्रेमिंग सारी के सारी हमारी सागवान वुड की अंदर से ओके तो कुछन की कॉलिटी आप देखेते हैं दोस्तों काफी अच्छी होने वाली है आप लोगों का वेलवेट रहने वाला है यह देख सते हैं डिजाइन काफी अच्छी है और प्राइज आप दाने 25,000 म एक दम डिफरेंट दिखने में सोफा है लेकिन मैं आप कोई क्या हूंगा यह मेरे लिए डबल बेड है अच्छा डबल बेड कैसे है सर यह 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 चेक करें आप इसका डिजाइन चेक करें क्या बात है यह से दोस्तों एजी तो मेंटेन कोई 10 साल का बच्छा भी इसको हो बढ़िया और आप हमारी हमारी सारी प्लाइबोड यूज हो रखी है कोई भी क्वालिटी कॉम्प्रमाइजेशन नहीं कर रखी बात है पर मेकैनिजम यूज हो रखे है है आप लोगों का मेकैनिजम मिला यह देख सकते हैं आप लोग तो सोफा कम बेड बेसिकली कि आप कोशन अंदर से बाहर आया है अजी वुडन फ्रेम के उपर नहीं है मेरा बिल्कुल बिल्कुल लेकिन आपको वही चीज क्वालिटी में अभी तक उन सोफा पे भी सड़ सकता हूं इस पर चड़ने का मतलब यह है कि आपको क्वालिटी बिल्कुल चेक रहा है तो इसके और इसका प्राइस जो रहेगा सर हमारा वो ओनली 48,000 रुपीस सिर्फ 48,000 रुपीस कर रहेगा तो आप जैसा चाहें मतलब सोफा भी और बेड़ भी दोनों तरह से आप लोगों कर से बनने वाला है तो देखें एजी है कुछ भी नहीं करना पावर तो लगनी ही नहीं आप सिक सीटर के पैसे अच्छा बट मैं आपको दूंगा एट सीटर सोफा एट सीटर होने वाला है ठीक है यह देख सकते हैं दोस्तों यह कैसे है यह देखें आप इसका आम और यह मूफ कर गया क्या बात है यह प्रोपर फोर्मिंग हो रखी आप इसके उपर इसी नी बैठ सक इसके अंदर एक खासियत हो रहा है इसकी जो लेक्स देखी है जी प्रोपर वुड़न फ्रेम के उपर है कि सागवन वुड कहते हैं अच्छा हां जी सर बहुत बढ़िया तो बेस आप देख सकते हैं दोस्तों मतलब हैवी बेस बना रखा है पूरा फैब्रिक कौन सा होगा इसमें यह भी आपका सुएड फैब्रिक के अंदर जो चीश चल रही है सर सुएड चल रही है जी चाहे यह सोफा लेदर राइट में ले ले चाहे यह प्रिंटीड फैब्रिक में ले वो कस्टमर च्वाइस हैं हमें कोई इस्वन है क्लर कॉमिनेशन हर तरीके से अबले ले पूरी डिजाइन आप लोगों को सोफे की मैं दिखा दे रहा हूं सोफे की कुछ जो एल सोफा है सिफ इसकी कॉस्ट आती हमारी 48,000 रूपीस के रहे गई है और फोमिंग वही फॉर्टी देंस्टी सर फैदर फॉर्म फॉर्टी देंस्टी दावे के साथ दे सकते हैं आपक काफी अच्छी डिजाइन के साथ होने वाली है तो इसका क्या ओप्शन होने वाला है सर इसकी प्राइसिंग जो रहेगी हमारी वह रहेगी 13,000 यह पूरी की पूरी टीक प्लाइवुड के अंदर बने ही बना रखा है हां जी ठीक है यह भी डिजाइन दे रहा है इसमें हां बिल्कुल ठीक बात है जो हमारी सारा डिजाइन है वह यहीं पर कफ खतम हो रहा है उसका कफ बोटन तक जाता है हमारा ओकी ओकी है यह डिफ्रेंसाइस के अंदर बिल्कुल बिल्कुल जी देख सकते हैं दोस्तों यह भी आपनों को फाइव सीटर में चेस्टर फील्ट बात है यह देख लिए रहे कि डिजाइन अपलों की फाइव सीटर आप लोगों का सोफा मिल जाएगा काफी अच्छा है और इसमें कोई बगार चेंज कराना चाहिए इसकी कोश्ट हमारी ना आप इसको चाहिए थमनेल में यूज कर लीजिए अच्छा यह सोफा मारा मात् थ्री प्लस वन प्लस वन ओनली 30,000 रुपीज सिर्फ 30,000 रुपे गया है वो भी साथ चेस्टर फिल्ड सोफा है बहुत बड़ी है तो यह सोफा नियर अब बार करों तो कम से कम 50,000 अबभी रहता है यहां पर दोस्तों देख सकते हैं कम से कम आपको हाफ रेट में मिलने वा सोफा तो आप 5 सीटर ही ले रहे हैं तो फॉर सीटिंग अडिशनल मिलती आपको इसके ओपर आप बैठ सकते हैं चोटे-चोटे स्टूल भी होना रखे है तो इसे बैठ के अपना लंच भी कर सकते हैं आप राम से मैं चार स्टूल को उप्शन दे रखा है एक दो तीन और यह चार रहा है तो यह दिख लिए काफी अच्छी डिजाइन होने वाली यह का उस परने वाली सरी इसकी कोस्टिंग रहेगी हमारी 15,000 रुपी अचा सिर्फ 15,000 रुपे कर रहे हैं तो यह सोफा में आप लोगों को एक और यह डिजाइन मिलने वाली है यह देख सते हैं द अब देखा होगा जो एल्स शेप के साथ जो सेंटर टेबल आती है उसके अंदर स्टोरे स्पेस नहीं रहती इसके अंदर हमने जब ग्लास आजएगा तब आपको यह स्टोरे स्पेस मिलेगी बट मिलेगी जरूर तो इसके आपको यह रखना चाहें निशे पर वगरा मैग यहां पर देख लीजिए हत्ते पर आपनों को पूरा ऑप्शन मिलने वाला है जी ठीक है और डिजाइन बेसिकली चस्टर फील्ड वाला ही पूरा बना रखना है बिल्कुल बिल्कुल तो यह आपनों का पूरा एट सीटर सुफर रहेगा इसमें कुशन भी रहेंगे सार हा आपके बास अवेलेबल यह है जो हमारा एसस है वह हम आपको तीन कलर में प्रोवाइड करते हैं अच्छा सिल्वर गोल्ड एंड रोस गोल्ड ओके यह तीनों कलर के साब अपना अपना फैब्रिक वाइस तो यह बहुत अच्छा लगारा सा कालर कॉमिनेशन तो बरदस्त अच्छा लग रहा है यह हमारा सबसे प्रीमियम डिजाइन है जी इसका जो कमफर्ट रहता है समय ली जैसे आप हम रिक्वार्मेंट मांगते हैं जा लेने आते हैं तो इसके साथ में प्रिक्वार्मेंट किया गया हमने वह जब आएंगे तब उसको जादा डिस्क्राइब करेंगे अब हम आपको से बैट के कमफर्ट अबिलिटी बता सकते हैं तो के बैक साइड जो है यह प्रॉपर फाइबर की रिलाइंस फाइबर की आपकी यूज की गई है अच्छा यह देखिए पंचिंग चेक करिए ऑके सोफे की पूरी इनर तक है अच्छा आप इससे इम हमने एक कॉंबिनेशन रखा है कश्मर अगर ना चाहिए तो पफी ना लेके तो हाइब चेर ले लीजे तो वह एक कंसेप्ट डिफरेंट हो जाता है हमारा जब हम रूम के अंदर रखेंगे अपना तो एक एल्सोफे के साथ एक फीलिंग आएगी राजा महारा जो वाली ब इता हम देख सकते हैं जो कर्व अगर यहां पर दिया गया है एक दम डिफरेंट डिजाइन है और फैब्रिक देख लिए इसमें इस्तेमाल किया गया है लाइनिंग जो की बना रखी है यह देख सते हैं आप लोग और लेक बूडन का है प्लस नीचे एसे का कैब दिया गया और यह देखिए यहां पे कलर अलग है यहां पे जो ऐस्तेमाल किया गया है यह अलग टेशक तो काफी अच्छा अच्छा चेयर का तो कॉस्त बदखेशां की क्या को स्वाश्ट होने वाली है हमारी जो की कॉस्त रहेगी है वह रहेगी हमारी 52,000 रुपी फिट्टी जह वे पफी इंक्लूट रहेगा जी हमारी जो हाई बैक चेर है इसका एडिशनल रहेगा और इसकी दो पेर के कॉस्ट हाई कि सर ओल्ली 35 थाउजन रुपीज तो काफी अच्छी क्वालिटी वर के साथ अपनों को फनीचर मिल जाएंगे चेर्स का उप्शन काफी मिल जाएगा इसम प्रॉपर आपको एल कॉर्णर के अंदर दिखा दिया गया है इसकी डिटेलिंग आपकी वही सारी 40 डेंस्टी का आपको सारा मैट्स लग रहा है जो वुड यूज की गई है इसके अंदर वह सारी मरंडी मरंडी की रखी है अभी इसकी सेंटर टेबल ऑमेट है यहां पे व इसमें डिजाइन के रहेगे टेबल में तो आप लोगों को यह पूरा सोफे का ऑप्शन यह मिलने वाला है यह क्या प्राइस पड़ने वाला है इसके अंदर एक बेस्ट चीज जो है वह चीज यह है यह सोफा अगर मैंने मेरे पास यह वाली वाल पे स्पेस कम है तो हलका सा हिलाना है सर यह सीट आपकी सिंगल यहां से हटेगी तो उससे एड़ेस्ट हो जाएगा प्लस आपको यह यहां नहीं रखनी निकाल के आप भार भी रख सकते हैं विद कुशन आपको यह सीट प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि आपको कमफेटेबिलिटी के अंदर कोई भी कॉंप्रोवाइज नहीं करना पड़ें यह ठीक बात है तो अपने रूम के साइज के एसाब से आप एजस्मेंट कर सकते हैं तो इसमें आप लोगों को दो पफी यह सेंटेबल सब्सक्राइब अपने वाला है तो इस तरह के बहुत सारे वराइटी बहुत के पास मिल जाएगी यह देशते हैं दोस्तों सोफे के साथ-साथ आप लोगों को डबल बैट के बही ऑप्शन्स मिलने वाले हैं जैसे यहां पर एक दो सैंपल लखा हुआ है तो जैसे यह डब स्टोरेज बॉक्सिज में हाइब के साथ हैं पुरा ही इसके कॉस्टिंग सिर्फ और सिर्फ 25,000 रुपीज अचा सिर्फ 25,000 का पड़ेगा पूरा स्वेट फैबरिक होगा और इसमें भी आप लोगों की मतलब हैवी देंसिटी फोम बिल्कुल सर आप इसको पंच कर यह दे अच्छी डिजाइन बिसिकली और लुक अच्छा आता है और क्या रेंज होगा सर इसकी भी स्टेट 25,000 रुपीज पड़ेगी नेक्स वीडियो में आपको और वराइटीज मिलेगी डबल बैड़की डिफरेंट वराइटीज ऑफ रेंग तो सर जैसे माली जै कोई इसको औ इंडिया में कहीं से मगवाता है तो आप लोग कैसे डिलिवर करवाते हैं सर हम उनको वर्ट सपे सारी कोईरी स्वल कर देंगे डिजाइन फैनलाइज कर आ लेंगे ये फैब्रिक फैनलाइज हो जाएगा दिन बनके आप बनके तियार हो जाएगा तो फोटो हम बेज यह सब एक्ट्रा चार्ज करता है विद जी एस ती अच्छा फिर हम उसके डिलिवरी कर देंगे और दिलिवरी सर एक छोटी सी तर्मन कंडिशन है हमारी डिलिवरी हमारे स्टोर से जब भी होईगी वह आफ्टर फुल पेमेंट ही होईगी ठीक बात है जब पेमेंट होता ह सब्सके बाद ही आपको डिलिवरी मिलने वाली है और सर अगर कोई माली यहां पर विजिट करना चाहिए तो क्या लोकेशन पड़ती है यह अपना हमारी पड़ती है नियर बाइ डावडी मेट्रों सेशन और माता चननन देवी हॉस्पिटल यह दो लैंड मार्क्स है कोई क सब्सक्राइब को अगर पसंद आती है और जो भी मेरे चैनल पर नहीं सब्सक्राइब ने किया मेरे बाई एक लाल का बटन होता उसको दबादो से वगल में गंटी का उक्शन होता है तो अभीक लिए इतना ही मिलते हैं आप से सब्सक्राइब करें और यह मुस्कुराते रहे और देखते रहे सपनामा धन्यवाद